हाय डियर स्टूडेंट्स, आज का हमारा लेक्चर है respiratory system. इस जो सिस्टम को हमने टू पार्ट में डिवाइड किया हुआ है, पार्ट वन, पार्ट टू। आज जो हमारा लेक्चर है ये पार्ट वन है। इसमें हम जो बताएंगे आपको respiratory system में इंट्रोडक्शन, टाइप्स ऑफ रेस्पिरेशन, उसके बाद respiratory system में कौन-कौन से ऑर्गन्स आते हैं और उसमें जो अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट है उसके बारे में हम बात करेंगे। बॉडी के जो हमारे जितने भी सेल्स होते हैं सबको केमिकल एक्टिविटी की नीड होती है ताकि हमारी बॉडी में होम्योस्टैटि-, होम्योस्टेसिस जो है वो मेंटेन रह सके। हर एक सेल्स को हमारी एनर्जी की ज़रूरत पड़ती है। एनर्जी जो हमें मिलती है, ऑक्सीजन जो मिलती है, वो हमें हमारे respiratory system के द्वारा मिलती है। यानी कि हमारी बॉडी में सभी जो केमिकल रिएक्शंस होती हैं वो ऑक्सीजन की प्रेजेंस में होती हैं और जो वेस्ट प्रोडक्ट होते हैं इस केमिकल रिएक्शंस के दौरान वो कार्बन डाइऑक्साइड बनते हैं जो कि हमारी बॉडी के द्वारा वो एक्सक्रीट किए जाते हैं। यानी कि गैसेस जो एक्सचेंज होता है लंग्स में वो हमारे बॉडी सेल्स के जो बाहर के एनवायरनमेंट है उसमें ले जाने का काम करते हैं। इसके बाद जो है कि रेस्पिरेशन क्या होता है। जो रेस्पिरेशन हमारा एक ऐसा रूट होता है जो हमारे एटमॉस्फेयर से ऑक्सीजन को ले जाता है और ये हमारी बॉडी में सेल्स को एनर्जी देता है और उसके बाद जो कार्बन डाइऑक्साइड होती है वो शरीर के, शरीर से बाहर निकल जाती है। यानी कि गैसेस के जो एक्सचेंज होते हैं वो लंग्स के द्वारा बॉडी के सेल्स के बाहर एनवायरनमेंट में हो, इस क्रिया को रेस्पिरेशन कहते हैं। बॉडी के जो सेल्स हैं उनको एनर्जी की ज़रूरत पड़ती है, केमिकल एक्टिविटी और होम्योस्टेसिस के लिए इसकी नीड होती है। बॉडी में सभी तरह की जो केमिकल रिएक्शंस होती हैं वो ऑक्सीजन की प्रेजेंस में होती है और इसका जो वेस्ट प्रोडक्ट होता है वो एक केमिकल होता है, एक गैसेस होते हैं, जैसे उसका नाम है C O two, carbon dioxide. Next slide में है टाइप्स ऑफ रेस्पिरेशन, यानी कि जो रेस्पिरेशन होते हैं वो कितने तरह के होते हैं। जो रेस्पिरेशन है वो टू टाइप्स का होता है, एक होता है एक्सटर्नल रेस्पिरेशन और एक होता है इंटरनल रेस्पिरेशन। एक्सटर्नल रेस्पिरेशन का मतलब होता है कि जब हमारा गैसियस का एक्सचेंज ब्लड और लंग्स के बीच में होता है तो उस प्रोसेस को हम एक्सटर्नल रेस्पिरेशन बोलते हैं। यानी कि जब हम ऑक्सीजन लेंगे तो हमारे लंग्स में जाएगा और लंग्स में जो है वहाँ पे आते हैं आरबीसीज, रेड ब्लड सेल्स, उनमें हीमोग्लोबिन होता है और हीमोग्लोबिन की प्रेजेंस में ऑक्सीजन जो है वो डिफ्यूज हो जाएगा आरबीसी के अंदर और उसके बाद वो आगे हमारे जो हार्ट है उसके थ्रू आगे पंप किया जाएगा और फिर जो नेक्स्ट जो रेस्पिरेशन होगा वो होगा इंटरनल रेस्पिरेशन। यानी कि इंटरनल रेस्पिरेशन में जब गैसेस का एक्सचेंज हमारे ब्लड और बॉडी के सेल्स के बीच में होता है तो उसे इंटरनल रेस्पिरेशन कहते हैं। तो ये हमारा इस स्लाइड में हमने बताया कि एक्सटर्नल रेस्पिरेशन क्या होता है और इंटरनल रेस्पिरेशन क्या होता है। इसके बाद जो अगली हमारी स्लाइड है उसमें है टाइप्स ऑफ respiratory system, यानी कि जो हमारा respiratory system होता है वो कितने भाग में वो बांटा हुआ है। उसको हमने टू पार्ट में डिवाइड किया हुआ है। जो फर्स्ट हमारा पार्ट है उसको बोलते हैं upper respiratory tract. Upper respiratory tract जो होते हैं इसमें वो ऑर्गन्स आते हैं जो कैविटी से बाहर पाए जाते हैं, जैसे नोज़, फेरिंग्स, लैरिंग्स। ये जो हमारे पार्ट होते हैं इनको हम बोलते हैं कि अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट। सेकंड जो पॉइंट है वो हमारा वो अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट होता है। इसमें नोज़, फेरिंग्स और लैरिंग्स जो कैविटी है ये पाई जाती हैं। और लोअर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में सबसे पहले जो इसमें पार्ट आएगा उसमें आएगा हमारा जो, जो कैविटी से बाहर पाए जाएँगे उनको हम बोलेंगे लोअर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट। इसमें जो हमारे ऑर्गन्स आते हैं वो हैं ट्रैकिया, और इसके बाद आएगा इसमें ब्रोंकाई, ये दो होते हैं। उसके बाद ब्रोंक्यूल्स, उसके बाद इसमें लंग्स टू, एक राइट और एक लेफ्ट, और यहाँ पर होती हैं मसल्स ऑफ रेस्पिरेशन। जो मसल्स हमें रेस्पिरेशन में हेल्प करती हैं उनको बोलते हैं कि वो हमारी मसल्स होती हैं। इनकी हम डिटेल जब करेंगे जब इसके बारे में हम पढ़ेंगे लोअर के बारे में। अभी हम जो, जो फर्स्ट हम पॉइंट के बारे में, फर्स्ट स्लाइड के बारे में बात करेंगे उस वो है अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट। तो अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में जो है हमारे मेनली तीन ऑर्गन आते हैं, नोज, फेरिंग्स और लैरिंग्स। इसमें पहले हम नोज़ के बारे में बात करेंगे। जो नोज़ है हमारा वो ये नेज़ल कैविटी का फर्स्ट रेस्पिरेटरी ऑर्गन होता है, जो कि इरेगुलर कैविटी सेप्टम के द्वारा टू पार्ट में डिवाइड किया जाता है। यह एथोमाइड बोन और वोमर से बनी हुई होती है और इसके इनसाइड में एक हाईलाइन कार्टिलेज पाई जाती है।
नोज़ का जो रूफ एथेमॉइड बोन के cribriform plate, sphenoid bone, frontal bone से बना हुआ है और इसका जो फ्लोर होता है वो माउथ के रूप से बना हुआ होता है। नोज़ का फ्लोर आगे से हार्ड पैलेट और पीछे से सॉफ्ट पैलेट से मिलकर बना हुआ होता है। जो इसका मीडियल वॉल है वो सेप्टम से बना हुआ होता है और जो लेटरल वॉल है इसका maxilla ethmoid bone inferior conchae से बना हुआ होता है। नोज़ में सीलिएटेड कॉलमनार एपिथेलियल सेल्स पाए जाते हैं जो कि हमारी बॉडी में जो वेस्ट प्रोडक्ट हैं उसको अंदर जाने से रोकते हैं, उनको ट्रैप करते हैं। इसके बाद जो हमारी अगली स्लाइड है उसमें है फंक्शन ऑफ नोज़, यानी कि हमारी बॉडी में जो नोज़ है उसका क्या काम होता है, तो उसके बारे में हम बात करेंगे। जो हमारा नोज़ होता है ये रेस्पिरेटरी पैसेज का सबसे पहला ऑर्गन होता है और नोज़ एयर को वार्म, मॉइस्चर और फिल्टर करने का काम करता है। इसमें जो फर्स्ट पॉइंट है उसमें है वार्मिंग, यानी कि जो एयर हम नोज़ में जाएगी सबसे पहले उसको गर्मी दी जाती है <clears throat> क्योंकि नोज़ में बहुत सारी ब्लड वेसल्स होती हैं, ब्लड सप्लाई होती है और यह नोज़ की एयर को वार्म करने में हेल्प करती है। नेक्स्ट है फिल्टरिंग और क्लीनिंग ऑफ एयर, यानी कि जो एयर आगे जाएगी उससे पहले जो है वहाँ पे उसको हमें फ़िल्टर करना है। फ़िल्टर करने के बाद फिर वहाँ पर जो <clears throat> जो जो फ्रेश एयर होगी वो आगे पास होगी। हमारी नोज़ में हेयर पाए जाते हैं जो कि लार्ज पार्टिकल्स को ट्रैप कर लेते हैं, वो पकड़ लेते हैं और आगे उसको जाने नहीं देते हैं। छोटे-छोटे पार्टिकल्स जो होते हैं वो जो हमारी नोज़ में म्यूकस होते हैं उसके थ्रू वो वहाँ पर जम जाते हैं, वो पकड़े जाते हैं, जिससे कि वो आगे पास नहीं होते हैं। इसके बाद मॉइस्ट, यानी कि जो नोज़ है, नोज़ में म्यूकस मेम्ब्रेन होती है, उसके जो भी पास कोई भी आएगा वहाँ पर जो पार्टिकल्स होगा या एयर होगा वो मॉइस्ट हो जाएगी, उसमें नमी आ जाएगी, उसके बाद ही फिर वो आगे जाएगी। और इसमें एक नोट है कि जो हमारी नोज़ होती है ये एक सेंस ऑर्गन भी होती है जो कि हमारे जो स्मेल होती है स्मेल को करने में यूज होती है, क्योंकि हमारी नोज़ में जो नर्व हैं उसके एंडिंग पॉइंट्स पाए जाते हैं और वो एंडिंग पॉइंट्स जो हैं स्मेल कराते हैं। वो स्मेल हमारे डायरेक्ट ब्रेन में जाती है और उससे हमें फीलिंग्स होता है।
नेक्स्ट जो पॉइंट है वो है हमारा फेरिंग्स। अब हम फेरिंग्स के बारे में बात करेंगे कि फेरिंग्स क्या होता है और ये क्या रोल प्ले करता है हमारे respiratory system में। जो फेरिंग्स होता है ये 12 से लेके 14 सेंटीमीटर लंबी एक ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर होता है, जो कि हमारे स्कल के बेस से लेकर सिक्स्थ सर्विकल वर्टिब्रा तक स्प्रेड होता है, वहाँ तक फैला रहता है। यह नोज़, माउथ, लैरिंग्स के पीछे पाई जाती है और फेरिंग्स के मेनली जो हैं वो थ्री पार्ट्स होते हैं, जिनके जिनसे मिलकर हमारा जो फेरिंग्स है वो बना हुआ है। तो वही इसमें हम बात कर रहे हैं कि इसके कौन-कौन से पार्ट्स होते हैं। जो हमारा फेरिंग्स होता है ये मेनली तीन पार्ट से मिलकर बना हुआ है। जो पहला पार्ट है वो है नेजोफेरिंग्स, सेकंड पार्ट है ओरोफेरिंग्स और जो थर्ड पार्ट है वो है लैरिंजोफेरिंग्स। नेजोफेरिंग्स जो है यह फेरिंग्स का जो पार्ट है वो नोज के पीछे पाया जाता है और सॉफ्ट पैलेट से ऊपर पाया जाता है। यह ऑडिटरी ट्यूब से जुड़ा रहता है। उसके बाद ओरोफेरिंग्स, यह फेरिंग्स का पार्ट माउथ के पीछे पाया जाता है और सॉफ्ट पैलेट से लेकर थर्ड सर्विकल वर्टिब्रा तक ये स्प्रेड होता है, वहाँ तक फैला रहता है। लैरिंजोफेरिंग्स से जो है यह फेरिंग्स का पार्ट लैरिंग्स के पीछे पाया जाता है और यह ओरोफेरिंग्स से लेकर इसोफेगस तक जो है ये स्प्रेड होता है, वहाँ तक ये फैला रहता है। इसके बाद अगली अगली स्लाइड जो है उसमें हम बात करेंगे स्ट्रक्चर के बारे में, यानी कि हमारा जो फेरिंग्स होता है उसका स्ट्रक्चर कैसा होता है। जो फेरिंग्स जो है वो टिश्यू की तीन लेयर से मिलके बना हुआ है। पहली जो लेयर है वो है म्यूकस मेम्ब्रेन, उसके बाद है फाइब्रस टिश्यू और उसके बाद है मस्कुलर टिश्यू। इन तीन से मिलके जो है ये बना हुआ है। जो मस्कुलर हमारी मेम्ब्रेन है ये nasopharynx ciliated columnar epithelium cell से मिलके बनी हुई है और ओरोफेरिंग्स और लैरिंजोफेरिंग्स में स्ट्रेटिफाइड स्क्वामस एपिथेलियम सेल्स से मिलकर बनी होती है, जो कि ये म्यूकस को प्रोडक्शन करने में हेल्प करती है। और सेकंड जो है वो है फाइब्रस टिश्यू। यह बीच की लेयर होती है जो कि नेजोफेरिंग्स में थिकर होती है और इसके और इसके नीचे आते आते ये थोड़ी पतली हो जाती है। थर्ड लेयर जो है मस्कुलर टिश्यू है, यह फेरिंग्स की बहुत सारी इनवॉलेंट्री मसल से मिलकर बना हुआ है, जो कि हमारी बॉडी में जो स्वेलिंग करते हैं, हम खाने को खाते हैं, उसको स्वेलिंग करने में ये हमें हेल्प करता है। इसके बाद जो हमारी नेक्स्ट स्लाइड है उसमें है कि जो हमारी ब्लड सप्लाई है और नर्व सप्लाई है वो कैसे होती है फेरिंग्स में।
यानी कि जो हमारी ब्लड सप्लाई है वो फेरिंग्स में फेशियल आर्टरी से सप्लाई होता है और जो हमारा वेनस ड्रेनेज है, जो वापस हमारा ब्लड जो निकलता है वो फेशियल और इंटरनल जो जेगुलर वेन्स होती है उससे निकलता है। जुगुलर वेन जो है इसको वापस लेके जाती है। इसके बाद जो हमारी नर्व सप्लाई है, नर्व सप्लाई जो है फेरिंजियल जो प्लेक्सिस है उसके द्वारा नर्व सप्लाई यहाँ पर की जाती है। इसके बाद है हमारा फंक्शन, यानी कि हमारी बॉडी में जो हमारा फेरिंग्स होता है वो क्या फंक्शन करता है, यानी कि जो पैसेज वे हमारा एयर के लिए होता है और फूड फेरिंग्स ऐसा ऑर्गन होता है जो कि रेस्पिरेटरी और डाइजेस्ट सिस्टम दोनों में इन्वॉल्व होता है। यानी कि हमने जब डाइजेस्टिव सिस्टम पढ़ा था तब भी इसके बारे में पढ़ा था, अब हम respiratory system पढ़ रहे हैं तो उसमें भी ये इन्वॉल्व है। फेरिंग्स का जो नेजो और ओरो पार्ट्स जो है इसमें दोनों इन्वॉल्व होते हैं। एयर पास होने के लिए लैरिंग्स का जो पार्ट है वो फूड पास होने के लिए होता है। इसका सबसे पहला फंक्शन होता है warming and humidifying of the air, यानी कि जो फेरिंग्स है वो भी नोज की तरह एयर को वार्म करता है और मॉइस्ट करने में हेल्प करता है। उसके बाद है सेकंड फंक्शन टेस्ट। फेरिंग्स में ऑल फैक्ट्री जो नर्व के एंड्स पाए जाते हैं जो कि हमारे टेस्ट को, टेस्ट की जो सेंस के पार्ट्स होते हैं वो टेस्ट, टेस्ट को करने में ये हेल्प करते हैं। उसके बाद है थर्ड हियरिंग, सुनने में। यहाँ पे ऑडिटरी ट्यूब जो है वो नेजल पार्ट में मिडल ईयर तक फैली होती है जो एयर की एंट्री करने में मदद करती है और एयर की जो एंट्री है वो हियरिंग में, सुनने में हमें मदद करती है। उसके बाद प्रोटेक्शन, यानी कि फेरिंग्स में जो फेरिंजियल और लैरिंजियल जो टॉन्सिल पाए जाते हैं जो एंटीबॉडीज़ प्रोड्यूस करते हैं वो हमारी इस पार्ट को प्रोटेक्शन करने में मदद करते हैं। और इसमें लास्ट पॉइंट है स्पीच, यानी कि जो हम बोलते हैं, यानी कि ये जो फेरिंग्स होता है हमें बोलने में भी ये हेल्प करता है। इसके बाद इसका जो थर्ड पॉइंट है इसको बोलते हैं हम लैरिंग्स। लैरिंग्स के बारे में हम बात करेंगे कि लैरिंग्स क्या होता है और ये हमारे respiratory system में अपना क्या रोल प्ले करता है। तो लैरिंग्स को हम वॉइस बॉक्स भी कहते हैं, यानी कि इसे साउंड बॉक्स होता है जो कि हमें बोलने में हेल्प करता है। लैरिंग्स जो है टंग के रूट से लेकर ट्रेकिया तक फैला होता है। यह लैरिंजोफेरिंग्स के सामने third, fourth, fifth and six cervical vertebra तक पाई जाती है। प्यूबर्टी तक फीमेल और फीमेल का, मेल और फीमेल का दोनों का जो लैरिंग्स है वो साइज में बड़ा हो जाता है और लैरिंग्स, फेरिंग्स और ट्रेकिया के बीच में रास्ता होता है जो कि यहाँ पे हमें इस, इसको हेल्प करता है।
तो ये हो गया लैरिंग्स के बारे में। इसके बाद इसके स्ट्रक्चर के बारे में कि भाई ये है हमारी बॉडी में कैसे ये होता है। लैरिंग्स में डिफरेंट डिफरेंट जो है वो कार्टिलेज से मिलके बना हुआ है, जो एक दूसरे से लिगामेंट के से जुड़े होते हैं। लैरिंग्स में मेनली जो कार्टिलेज होते हैं वो वो चार चार तरह के कार्टिलेज होते हैं, जिसमें नंबर वन जो आता है उसका नाम है थायराइड कार्टिलेज, ठीक है। और जो सेकंड आता है वो है क्रिकोइड कार्टिलेज, उसके बाद आर्टिनॉइड कार्टिलेज और उसके बाद है एपिग्लोटिस कार्टिलेज। इनके बारे में हम एक एक करके डिस्कस करेंगे। सबसे पहला जो हमारा पॉइंट है वो है थायराइड कार्टिलेज, यानी कि ये जो ऐसा पार्ट होता है जो उभरा हुआ होता है, इनके ऊपर को निकला हुआ होता है। ये हाईलाइन कार्टिलेज के दो फ्लैट पीसीस से बना हुआ होता है। थायराइड कार्टिलेज जो है एडम एप्पल बनाने में मदद करता है, इसको हम एडम एप्पल भी बोलते हैं। जो गले में उठा हुआ कुछ पार्ट होता है उसको हम एडम एप्पल भी बोलते हैं। थायराइड जो कार्टिलेज के जो अपर पार्ट में स्ट्रेटिफाइड स्क्वामस एपिथेलियम और लोअर पार्ट में सीलिएटेड कोलमनार एपिथेलियम टिश्यू पाए जाते हैं, जो कि जो हमारी बॉडी में ऑर्गेनिज्म कुछ जाते हैं उनको ट्रैप करने में ये हेल्प करते हैं। अगला जो हमारा जो इसमें इसका जो कार्टिलेज है उसको बोलते हैं क्रिकोइड कार्टिलेज। यह थायराइड कार्टिलेज से नीचे पाया जाता है और यह भी सीलिएटेड कोलमनार एपिथेलियम टिश्यू से बना हुआ होता है। उसका अगला पार्ट है वो है आर्टिनोइड कार्टिलेज। यह दो रफली पैरामिड्स शेप्ड हाईलाइन कार्टिलेज से बना हुआ होता है और यह क्रिकोइड कार्टिलेज से ऊपर पाया जाता है। इसमें जो हमारा थर्ड पॉइंट है वो एपिग्लोटिस। एपिग्लोटिस जो है ये कि ये लीव्स पत्ते के आकार के फाइब्रो इलास्टिक कार्टिलेज से बना हुआ होता है। इसके अंदर की जो वाल है वो थायराइड कार्टिलेज से जुड़ी हुई होती है और यह जो है स्ट्रेटिफाइड स्क्वामस एपिथेलियम से कवर्ड होता है। इसको इनके कवर करके वो रखता है। इसके बाद हम बात करेंगे इसमें ब्लड सप्लाई की, कि यहाँ पर जो ब्लड सप्लाई वो कैसे होती है। यानी कि जो आर्टियल ब्लड सप्लाई है वो सुपीरियर और इन्फीरियर लैरिंजियल आर्टरी के द्वारा की जाती है। यानी कि जो ऑक्सीजनेटेड सप्लाई है वो ऑक्सीजन की जो ओटू ब्लड है इससे मिलता है, और जो वापस जो ब्लड जाता है वेनस ड्रेनेज बोलते हैं उसको हम, वेनस ड्रेनेज जो है थायराइड वेन के द्वारा किया जाता है। इसके बाद इसमें नर्व सप्लाई, इसकी जो नर्व सप्लाई होती है लैरिंग्स को नर्व सप्लाई लैरिंजियल नर्व के द्वारा दी जाती है, जो वेगस नर्व की ब्रांचेस होती हैं। यानी कि वेगस नर्व मेन नर्व है, उसकी जो ब्रांचेज होती हैं वो इसको यहाँ पे नर्व की सप्लाई करती हैं।
अगला जो पॉइंट है वो है हमारा फंक्शन ऑफ लैरिंग्स, यानी कि हमारी बॉडी में जो लैरिंग्स है वो क्या काम करता है। फर्स्ट जो पॉइंट होता है इसमें ये है कि प्रोडक्शन ऑफ साउंड, यानी कि हमारी जो साउंड है उसमें बनाने में ही कैसे हेल्प करता है। लैरिंग्स में साउंड पैदा यानी कि बनती है, फॉर्मेशन होती है। मेन ये हमारा यही पार्ट है जिसमें साउंड का फॉर्मेशन होता है, इसलिए हम इसको वोकल कॉर्ड भी कहते हैं। यानी कि जो हमारी साउंड की जो पिच होती है वो इस पर डिपेंड करती है कि वो तेज़ आवाज़ आएगी या कम आवाज़ आएगी। वोकल कॉर्ड की जो टाइटनेस है ये उस पर भी डिपेंड करती है, उसका टाइटनेस कितना है। फोर्स जो है हमारा फोर्स जो लगाता है बोलने में, साउंड में जो फोर्स आता है वो वॉल्यूम पर निर्भर करता है, और जो फोर्स, जो हमारे फोर्स के कारण जो कॉर्ड में वाइब्रेशन होगा उससे ही हमारी आवाज़ तेज़ या आराम से या बिल्कुल धीरे निकलती है। साउंड की जो टोन होती है वो मुंह के आकार पर, उसके शेप पर डिपेंड करती है, और टंग की पोजीशन पर, फेशियल की मसल्स पर भी वो डिपेंड करती है। इसके बाद स्पीच, यानी कि लैरिंग्स जो है वो वोकल कॉर्ड में पाए जाते हैं और उसके कारण वहाँ जो आवाज़ होती है वो बहुत फास्ट हो जाती है। जो थर्ड इसका फंक्शन है पैसेज वे ऑफ एयर, यानी कि ये एयर की एंट्री को देती है, एयर को आगे जाने में ये हेल्प करती है। इसमें फिर लास्ट पॉइंट है ह्यूमिडिफाइंग, फिल्टरिंग और वार्मिंग, यानी कि जो इंस्पायर्ड एयर होती है जो हम अंदर लेते हैं उसको ह्यूमिडाई में, ह्यूमिडिफाई में मदद करती है, फिल्टर में मदद करती है और उसको वार्म करने में हेल्प करती है। तो ये जो हमारा respiratory system का जो फर्स्ट पार्ट है वो कंप्लीट होता है, और इसके बाद हम इसका जो सेकंड लेक्चर देंगे उसमें ये हम जो इसमें लोअर जो हमारा पार्ट आएगा, जो लोअर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट होगा, हम उसके बारे में बात करेंगे। Thank you बच्चों।